आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। Bihar को एक बड़ी सौगात मिलने जा रही है और अब Bihar वासियों का इंतजार खत्म होने जा रहा है। जी हां, हम बात कर रहे हैं इंडियन रेलवेज की, जहां पर रेलवे की तरफ से बड़ी जानकारी सामने आई है। बताते चले कि अब Vande Bharat Train की शुरुआत Bihar में होने जा रही है, जिस ट्रेन का परिचालन Patna से Delhi के बीच होगा। इतना ही नहीं, जो सफ़र आप 12 से 20 घंटों में Delhi जाने के लिए ट्रेन से पूरी करते थे, अब इतने लंबे समय का इंतज़ार खत्म होने जा रहा है। जिस ट्रेन का लोगों को काफ़ी दिनों से इंतज़ार था, उस ट्रेन का परिचालन Bihar में शुरू होने जा रहा है और अब आप Delhi महज सात घंटों में पहुंच जाएंगे। बताते चले कि Vande Bharat Express Train की शुरुआत राजधानी Patna से होने जा रही है, जो Delhi तक के लिए चलेगी। लेकिन ये शुरुआत कब और किस महीने होगी, रेलवे की तरफ से क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आई है, इस ट्रेन का क्या कुछ स्टॉपेज होगा, क्या कुछ सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी, सारी जानकारी आपको मुहैया कराते हैं। दरअसल Bihar में वंदे भारत के परिचालन का इंतजार अब जल्द खत्म होने जा रहा है। अगले तीन से चार महीने के अंदर Patna से नई Delhi के लिए वंदे भारत का परिचालन शुरू हो जाएगा। रेलवे ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है और Patna में ट्रेन के रखरखाव के लिए जगह का भी चयन कर लिया गया है। यह ट्रेन दानापुर, Patna जंक्शन और राजेंद्र नगर टर्मिनल पर रुकेगी। बताया जा रहा है कि वंदे भारत से Patna से नई Delhi तक जाने का सफर सिर्फ सात घंटों में पूरा होगा। इस ट्रेन में एक ओर जहां यात्रियों को कई प्रकार की विशेष सुविधाएं मिलेंगी, वहीं समय की भी काफी बचत होगी। अब इस रूट पर तेजस, राजधानी और संपूर्ण क्रांति जैसी अच्छी ट्रेनों का परिचालन हो रहा है। अभी एक्सप्रेस ट्रेन में बारह से तेरह घंटे में Delhi पहुंचाती है। गौरतलब है कि Vande Bharat Express 150 से 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी। अभी राजधानी एक्सप्रेस 130 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है। इसके अलावा Purva express, Bhagalpur intercity, Janshatabdi express सहित अन्य ट्रेनें 80 से 110 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलती है। राजधानी की तुलना में Vande Bharat Express की स्पीड 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे ज्यादा होगी। आपको बताते चले कि पूर्व मध्य रेल के अधिकारी के मुताबिक इसके लिए पटरियों को मजबूत किया जा रहा है। दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन से Patna जंक्शन होते हुए झाझा तक करीब 400 किलोमीटर पटरी को मजबूत किया गया है। छोटी-छोटी कमियों को दूर किया जा रहा है। रुपसपुर के पास पाटलिपुत्रा कोचिंग कॉम्प्लेक्स का निर्माण होने वाला है। इसी के बगल में Vande Bharat Express के मेंटेनेंस करने के लिए अत्याधुनिक कोचिंग कॉम्प्लेक्स का निर्माण कराया जाएगा। दानापुर रेल मंडल के अधिकारी के मुताबिक कॉम्प्लेक्स निर्माण करने के लिए रेलवे बोर्ड ने जगह चयन करने को कहा है। मंडल द्वारा रुपसपुर के पास जगह देने की बात चल रही है। खाली जमीन है, इसीलिए इसे जगह को फाइनल की माना जा रहा है। जिस ट्रेन का Bihar वासियों को एक लंबे समय से इंतजार था, उस ट्रेन का परिचालन अब Bihar में शुरू होने जा रहा है। आने वाले कुछ महीनों के अंदर ही Vande Bharat Train का परिचालन Patna से Delhi के लिए शुरू हो जाएगा, जहां आप ट्रेन से एक यात्रा को एक्सप्रेस ट्रेन के द्वारा 12 से 13 घंटे में पूरा करते थे, तो वहीं अब ये जो सफ़र है वो आ, उसका जो समय है वो काफ़ी कम हो जाएगा। महज सात घंटों में आप Delhi पहुंच जाएंगे, जो कि एक बड़ी बात है। इसको लेकर पटरियों को मजबूत किया जा रहा है। Vande Bharat Express Train एक अल्ट्रा मॉडर्न ट्रेन है जो कि कई सुविधाओं से लैस है। लोगों के लिए एक अच्छी खबर है, जहां लोगों को Vande Bharat Train में सफर करने का राजधानी Patna से मौका मिलने जा रहा है। तो ये Bihar के लिए एक अच्छी खबर और Bihar को एक बड़ी सौगात इंडियन रेलवेज की तरफ से मिल रही है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।